जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। देखिए, इस समय हर कोई आईपीएल के खिलाड़ियों की बात ज़रूर कर रहा है कि किसका कितना बेस प्राइस है, किसको रिटेन किया गया है, किसको राइट टू मैच कार्ड के थ्रू अंदर लिया जाएगा, कौन किस टीम में जाएगा, बहुत तरह की बातें चल रही हैं। लेकिन न्यूजीलैंड की जो हार है वो हार ऑब्वियस सी बात है चुभने वाली है और किसी को तो सामने आकर सच बोलना ही पड़ेगा। और इस बार ये बेड़ा उठाया है Sunil Gavaskar जी ने। Sunil Gavaskar जी वैसे भी पिछले कुछ समय में Gautam Gambhir को लेकर काफ़ी ज़्यादा क्रिटिसिज्म कर चुके हैं, क्योंकि Gautam Gambhir के आने के बाद में हम लोग श्रीलंका से हार गए, श्रीलंका में हार गए और अब न्यूजीलैंड से हार गए। तो ये कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो कि सालों साल से हुई नहीं थी, लेकिन अब Gambhir के कोच बनने के बाद में हो गई हैं। वहीं पर कई सारे ऐसे लोग भी हैं जो कि Rohit Sharma की टीम में जगह को लेकर भी सवाल उठा रहे हैं कि अगर रोहित बतौर कप्तान टीम में अगर नहीं खेल रहे हैं तो शायद उनकी टीम में जगह भी नहीं बन रही, क्योंकि जिस तरह की रन उन्होंने स्कोर किए हैं पिछले कुछ समय में वो बहुत ज़्यादा निराशाजनक है। इस बात से हम लोग इनकार वाकई में नहीं कर सकते। तो ऐसे में Gavaskar साहब ने क्या कुछ बातें कही, ज़रा उसके ऊपर एक बार नज़र डाल लेते हैं। Gavaskar साहब ने दरअसल खुलकर कप्तान Rohit Sharma, Virat Kohli, Gautam Gambhir को बात लेकर बात कही है। दरअसल न्यूजीलैंड सीरीज में रोहित और कोहली पूरी तरह से फ्लॉप रहे थे। रोहित ने छह पारियों में सिर्फ 91 बनाए थे, जबकि कोहली ने इतनी ही पारियों में 93 रन बनाए। मगर Gavaskar ने दोनों का सपोर्ट किया। चलो एक एक करके हम समझते हैं। देखिए, Virat Kohli को लेकर उन्होंने जो बात कही, आ, उन्होंने कहा है कि Sunil Gavaskar ने जिस तरीके से, देखिए यहाँ समझने वाली बात यह है कि Sunil Gavaskar अपने समय के खुद एक बड़े दिग्गज खिलाड़ी रह चुके हैं, तो ऑब्वियस सी बात है वो जब कोई बात उठ करते हैं तो उसको सुनना चाहिए। जैसे उन्होंने Rohit Sharma Virat Kohli को लेकर कहा, उन्होंने कहा कि आप उन दोनों पर ही क्यों उंगली उठा रहे हैं, जो दिलीप ट्रॉफी में खेले उन्होंने भी क्या कर लिया। Gavaskar ने कोहली की कमी भी बताई। Gavaskar ने कोहली को लेकर कहा कि Virat Kohli में कोई दिक्कत नहीं है, उनकी सबसे बड़ी कमी उनकी किस्मत है, उनकी किस्मत समय उनके साथ नहीं दे पा रही है। Virat Kohli ने बेंगलुरु में सत्तर रनों की पारी खेली थी, लेकिन इसके बाद वो फ्लॉप हो गए। अब वो क्रीज पर आते हैं और ज़्यादा समय तक टिक ही नहीं पा रहे हैं। Gavaskar ने कहा कि विराट की तकनीक किसी भी तरीके से ख़राब नहीं है, तो हमें सिर्फ उसको टाइम देना पड़ेगा। आ, वहीं हाल ही में इस तरह की भी खबरें आई थी कि कप्तान Rohit Sharma निजी कारणों से ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ सीरीज की शुरुआती, जो ऑस्ट्रेलिया में सीरीज होनी उसकी शुरुआती एक या दो मैच नहीं खेलने वाले हैं। ऐसे में Gavaskar ने BCCI को कप्तान ही बदलने की बात भी कह दी। उन्होंने कहा कि अगर Rohit Sharma ऑस्ट्रेलिया दौरे पर पहला टेस्ट मैच नहीं खेलते हैं तो फिर कमान किसी दूसरे को सौंप देनी चाहिए, मतलब कि कप्तान को ही बदल देना चाहिए। Gavaskar ने कहा कि कप्तान को पहला टेस्ट खेलना जरूरी है, अगर लीडर ही पहली लड़ाई में अवेलेबल नहीं रहेगा तो डिप्यूटी को लीडर बनाना पड़ेगा और उस पर जो प्रेशर बनता है वो एक अलग ही लेवल का होता है। उसके वाइस कैप्टन के लिए जिम्मेदारी लेना इतना ज़्यादा आसान नहीं हो जाता। और ऑब्वियस सी बात है, Rohit Sharma का पहला टेस्ट नहीं खेलेंगे तो शायद वो हो सकता है दूसरा टेस्ट मैच भी ना खेलें, तो ऐसे में किसी दूसरे को ही कप्तान बना देना शायद ठीक रहेगा।
उन्होंने कहा कि अगर ऐसी बात है तो मैं यही कहूंगा कि अभी भी भारतीय चयन समिति को यह बोलना चाहिए कि आपको आराम करना है, आप आराम करिए, पर्सनल रीजन है तो उन्हें देखिए, लेकिन अगर आप दो तिहाई मैच मिस कर रहे हैं तो इस दौरे के लिए आप सिर्फ खिलाड़ी के नाते जाइए, हम इस दौरे का कप्तान जो कप्तान है उसे बनाएंगे, क्योंकि क्लैरिटी होनी चाहिए भाई, खिलाड़ियों को भी क्लैरिटी होनी चाहिए। Gavaskar साहब ने कहा कि बिल्कुल सही, मैं यही कह रहा हूं कि भारतीय क्रिकेट सबसे ज़रूरी है। अगर न्यूजीलैंड सीरीज हम थ्री जीरो से जीतते तो बात कुछ और होती, क्योंकि हम हार गए हैं तो कप्तान होने के नाते कप्तान को टीम को एक साथ रखना होगा। अगर शुरू में ही कप्तान नहीं है तो बेहतर होगा कि किसी और को कप्तान बनाओ और पूरे टेन्योर के लिए बनाओ। इसके अलावा Gavaskar ने Gambhir के कोचिंग टेन्योर के ऊपर भी सवाल उठा दिए। उनका कहना है कि आंकड़े खुद पूरी कहानी पेश कर रहे हैं, आंकड़े देख लो, वो खुद सब कुछ आपको बता देंगे। लंबे समय बाद भारत को श्रीलंका से वनडे सीरीज में हार मिली, अब यहां पर हार मिली, बहुत बुरी हार है, इसलिए मुझे लगता है कि आंकड़े खुद ही अपनी बात कह रहे हैं। टीम मैनेजमेंट को जिम्मेदार ठहराते हुए Gavaskar ने कहा कि मुझे लगता है कि हर एक टीम में थिंक टैंक होता है, शायद कप्तान, उपकप्तान, कोच ये लोग फैसला लेते हैं। कभी कभार कप्तान आखिरी समय पर कुछ फैसले करता है, हो सकता है कि वो किसी को बैटिंग में ऊपर भेजना चाहता हो, अगर ये काम करता है तो महान फैसला कहलाता है, अगर नहीं करता है तो बुरा दिखता है। और मुझे लगता है कि ये फैसले थिंक टैंक को ही लेने चाहिए। WTC को लेकर भी Gavaskar साहब ने बात करी कि दरअसल न्यूजीलैंड से हारने के बाद भारतीय टीम ने आईसीसी वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप के पॉइंट्स टेबल में टॉप की पोजीशन गंवा दिया है। अगर भारतीय टीम WTC के फाइनल में जगह बनाती है तो उसे ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ पांच मैचों की टेस्ट सीरीज में अब बिना किसी दूसरे के सहारे के कम से कम चार मैच जीतने पड़ेंगे और चार जीरो से इस सीरीज को जीतना पड़ेगा। ऐसे में जब Gavaskar से पूछा गया कि क्या भारतीय टीम ऑस्ट्रेलिया को चार जीरो से हराकर WTC के फाइनल में पहुंच सकती है, इसके जवाब में पूर्व कप्तान Gavaskar ने कहा कि बॉर्डर Gavaskar ट्रॉफी पर फोकस करो और WTC को फिलहाल के लिए भूल जाओ, वही बेहतर रहेगा। Gavaskar साहब ने ऑस्ट्रेलिया टेस्ट सीरीज को लेकर कहा कि मुझे नहीं लगता कि Team India ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ चार जीरो से सीरीज जीत पाएगी। अगर टीम ऐसा करती है तो मैं चांद पर पहुंच जाऊंगा, लेकिन चार जीरो बहुत बड़ा टास्क है, बहुत मुश्किल है। भारत यहाँ तीन एक कर सकता है, लेकिन मुझे नहीं लगता कि WTC Final खेलेगा। लेजेंड Gavaskar ने कहा कि भारत को फिलहाल सिर्फ ऑस्ट्रेलिया पर फोकस करना चाहिए। आप चाहे वन जीरो से जीत जाएं, टू जीरो से जीत जाएं, तीन एक से जीत जाएं या दो एक से जीत जाएं, लेकिन आपको जीतना होगा, क्योंकि भारतीय क्रिकेट फैंस को ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ जीत ही अब इस पॉइंट ऑफ टाइम पर राहत दे सकती है और कोई चीज़ राहत नहीं दे सकती। और यकीन मानिए बात कुछ ऐसी है। नवंबर भारतीयों के लिए पिछले कुछ समय से काफ़ी डरावना साल होता जा रहा है, तो जाहिर सी बात है कोई भी नहीं चाहेगा कि इसमें और बुरी यादें जुड़ें। कमेंट करके आप लोग जरूर बताएं आपका क्या कुछ कहना है इस बारे में। मेरे इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।